गुड मॉर्निंग साथियों, आज हम लोग एक खास चैप्टर को देखेंगे। आज देखेंगे हम लोग मूल राइट्स को, यानी फंडामेंटल राइट्स को। तो देखिए, मूल राइट्स की बात करें तो हम लोग देखते हैं कि भारतीय संविधान के भाग तीन के अंतर्गत मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। भारतीय संविधान के भाग तीन, जिसमें अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक जो है मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। ये देखिए, ये बीपीएससी के 18-20 साल में ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड फॉर्म में आया है। मतलब 20 बार एग्जाम लिया है बीपीएससी ने, लगभग लगभग अड़तीसवीं बीपीएससी से हम लोग काउंट करते हैं, और जो कैंसिल हुए पेपर्स उनकी संख्या मिला के 20 पेपर हैं। तो उत-, उसमें ये तीन चार बार ये पूछ दिया गया है। भारतीय संविधान के किस भाग के अंतर्गत नागरिक, नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। ये बारह से पैंतीस वाला हमेशा ही पूछ, पूछा जा रहा है। संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति किसे प्रदान की गई है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को ये प्रदान की गई है। हम लोग आर्टिकल्स को भी देख लेंगे, इससे संबंधित जो आर्टिकल है उसको भी हम लोग देखेंगे। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेरह संवैधानिक प्रावधानों को संसद तथा राज्य विधानमंडलों द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। देखिए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेरह जो है वो संवैधानिक प्रावधानों को संसद या राज्य विधानमंडलों द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। संसद या विधानमंडल कोई कानून ऐसा नहीं बना सकता है जिससे जो है संविधान का कुछ भी उल्लंघन हो जाए। अगर कोई ऐसा कानून बनता है जिसमें संविधान का उल्लंघन हो रहा हो तो उच्चतम न्यायालय उसको नलीफाई कर देती है उस कानून को, यानी उस कानून को हटा देती है, उसको निरस्त कर देती है। वो कैसे करती है? तो उच्चतम न्यायालय को जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार मिला हुआ है, उसके तहत ये करती है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का मुख्य उद्देश्य किसके संदर्भ में संविधान की सुरक्षा सुनिश्चित करना है? तो मौलिक अधिकारों के। कोई कानून ऐसा नहीं हो सकता है जो आदमी के मौलिक अधिकारों का हनन करता हो। भारतीय संविधान में समानता के अधिकार का विस्तार किन अनुच्छेदों में है? तो अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक जो है वो समानता का अधिकार है। समान, ये डिटेल से इन सबको देखना बहुत अच्छा रहेगा। अनुच्छेद जो है चौदह से लेकर अठारह तक जो है वो समानता का सिद्धांत है। आगे देखते हैं हम लोग, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? तो अनुच्छेद फोर्टीन। कानून के समक्ष सभी बराबर है, ये अनुच्छेद फोर्टीन देता है। जन्म, लिंग, मूल वंश, जाति आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है जिसे समानता के अधिकार के अधीन वर्गीकृत किया गया है। जन्म, लिंग, मूल वंश, जाति, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध अनुच्छेद पंद्रह एक मूल अधिकार है जिसे समानता के अधिकार के अधीन वर्गीकृत किया गया है।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को किस अनुच्छेद के साथ समग्रता में रखकर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है? तो अनुच्छेद चौदह तथा सोलह के लिए। एक मिनट मैं इसको ऊपर कर दूँ। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को किस अनुच्छेद के साथ समग्रता में रखे, रखकर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है? तो अनुच्छेद चौदह तथा सोलह के तहत ये दिया गया है। इसमें ये मामला है कि ऐसा नहीं कि कोई पुरुष काम करे तो उसको अलग वेतन मिले या और महिला काम करे तो अलग वेतन मिले, या फिर दो पुरुष हैं अगर दोनों अलग अलग धर्म या जाति के हैं तो ये नहीं कि किसी को ज़्यादा और किसी को कम पैसे दिए जाएँ। भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में कौन सा एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की गारंटी देता है? तो अनुच्छेद सोलह एक और सोलह दो जो है ना अवसर की समानता की गारंटी देता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में से कौन सा एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की गारंटी देता है? तो अनुच्छेद सोलह एक और अनुच्छेद सोलह दो। देखिए, छुआछूत का उन्मूलन जो है ना अनुच्छेद सत्रह के तहत किया गया है। जो अनटचेबिलिटी है वो हटा दी गई है अनुच्छेद सत्रह के तहत। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी का उन्मूलन किया गया है? तो अनुच्छेद सत्रह के तहत में। संविधान में अस्पृश्यता परिभाषित नहीं है। अस्पृश्यता निवारण अधिनियम 1955 के अंतर्गत अस्पृश्यता को बढ़ावा देना एक दंडनीय अपराध है। अब देखिए, संविधान में जो है ना अस्पृश्यता परिभाषित नहीं है, लेकिन देखिए कुछ चीज़ें हैं जिसको हम लोग देख सकते हैं। जैसे गांव में कोई चाय की दुकान है तो गांव, उस चाय की दुकान पर अब हम लोग जानते हैं कि गांव जो है वो आज भी अंधविश्वास के और जातिवाद, संप्रदायवाद, इन सब के आज भी जो है ना गांव जो है वो वो एक तरह से केंद्र बने हुए हैं। तो वहाँ पे ऐसा नहीं हो सकता कि किसी ने दुकान खोली है और किसी को चाय देने से मना कर दे। अगर किसी को चाय देने से मना कर दे तो लोकल थाना उसके ऊपर में एक्शन ले सकती है, क्योंकि ये अस्पृश्यता माना जाएगा, यानी छुआछूत माना जाएगा। तो वैसे ये परिभाषित नहीं है। अनुच्छेद 18 का संबंध है तो उपाधियों के अंत से। पहले जैसे कि राजा, महाराजा धीराज ऐसे उपाधियां जो है वो प्रचलन में थी, तो उन सबको इंदिरा गांधी ने सबको हटा दिया। अब कोई महाराजा या राजकुमार या राजकुमारी ऐसे नहीं लिखे जाते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि भारत जब आज़ाद हुआ था तो पाँच सौ छप्पन के करीब करीब तो रियासतें थी पूरे भारत में। तो पाँच सौ छप्पन राजे महाराजे राजकुमार वगैरह की जो उपाधियाँ मिला करती थी और वो अपने आप को स्पेशल समझते थे, उन सबको इंदिरा गांधी ने एक झटके से सबको हटा दिया। प्री वीपर्स हटा दिए गए हैं। चलिए देखते हैं। भारत भारतीय संविधान में आर्थिक समानता यानी इकोनॉमिक इक्वलिटी समानता के मौलिक अधिकारों में सम्मिलित नहीं है। अब देखिए, भारतीय संविधान में आर्थिक समानता यानी इकोनॉमिक इक्वलिटी समानता के मौलिक अधिकारों में सम्मिलित नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है? क्योंकि हमारा देश समाजवादी है, साम्यवादी नहीं है। अगर साम्यवादी रहता तो ये समस्या शुरू हो जाती। चलिए देखते हैं हम लोग। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, freedom of speech and expression के मूल अधिकार का प्रावधान किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद 19 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, freedom of speech and expression के मूल अधिकार का प्रावधान किया गया है। भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता यानी फ्रीडम ऑफ प्रेस का प्रत्यक्ष प्रावधान नहीं है, किंतु परंतु यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो अनुच्छेद उन्नीस वन। अलग से प्रेस को कोई स्वतंत्रता नहीं है, लेकिन हमारे पास जो freedom of speech and expression है अनुच्छेद 19 में, उसी के तहत प्रेस को भी स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 ए कर दिया गया है, क्लॉज नाइनटीन ए, इसके तहत प्रेस भी जो है वो स्वतंत्र है। अब देख लेते हैं संवैधानिक उपबंध को देख लेते हैं। संवैधानिक उपबंध जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार है और भारतीय एवं विदेशी नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार है, दोनों को देख लेते हैं। तो देखिए, पहला देखते हैं, केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं पहले नंबर पे धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, ये अनुच्छेद पंद्रह में है। ये किसको है? तो सिर्फ ये भारत, भारतीय लोगों को है। ये कोई विदेशी आके इस मूल अधिकार के हनन का दावा नहीं कर सकता है। लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता, ये अनुच्छेद सोलह में है। वाक एवं अभिव्यक्ति, शांतिपूर्ण एवं शस्त्र रहित सम्मेलन करने, संघ एवं सरकारी समिति बनाने, भारत के राज्य क्षेत्र में आबाद संचरण एवं बसने तथा व्यापार करने की स्वतंत्रता, ये अनुच्छेद उन्नीस में है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, ये अनुच्छेद उनतीस में है। शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, यह अनुच्छेद तीस में है। ये सिर्फ भारत के नागरिकों को मिला हुआ है, इसको एक बार देख लीजिएगा, एक दो बार देख लीजिए, बढ़िया रहेगा। अब देखते हैं भारतीय एवं विदेशी नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार। तो विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, यह अनुच्छेद फोर्टीन में है। ऐसा नहीं कि कोई विदेशी आए तो आप उसको पीट दें, ठीक है ना, तो वो क्या है, कानून के समक्ष आप दोषी हो जाएंगे।
अपराधों के लिए दो सिद्धि के संबंध में संरक्षण अनुच्छेद ट्वेंटी, ये जो है ना विदेशियों को भी प्राप्त है। अपराधों के लिए दो सिद्धि के संबंध में संरक्षण, यानी किसी विदेशी के ऊपर भी कोई आरोप लगता है तो वो अपना वकील रख के जो है कोर्ट में केस लड़ सकता है या अपना पक्ष खुद रख सकता है। जीवन का अधिकार है, यानी अनुच्छेद 21 उसको मिला हुआ है। ये भारतीय को भी है तो विदेशी को भी है, दोनों को मिला हुआ है। तो जीवन का अधिकार है, यानी किसी के जीवन से हनन नहीं कर सकते हैं या किसी को कैद नहीं कर सकते हैं। शिक्षा का अधिकार मिला हुआ है अनुच्छेद 21 ए। देखिए ये खास है कि जो विदेशी लोग हैं ना, तो उनको भी शिक्षा का अधिकार भारत में मिला हुआ है अनुच्छेद 21 ए के तहत। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण अनुच्छेद 22, ये इम्यूनिटी जो है ना कुछ खास लोगों को ही मिलती है। जो बाहर के जो राजनयिक वगैरह होते हैं उनको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी मिली जा मिलती है, ये कुछ लोगों को मिलती है। तो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण संरक्षण अनुच्छेद 22 में है। शोषण के विरुद्ध अधिकार है अनुच्छेद 23 और 24 के तहत, ये भारतीय को भी है विदेशियों को भी है। धर्म एवं संस्कृति की स्वतंत्रता, ये अनुच्छेद 25, 26, 27 और 28 के तहत जो है भारतीय को भी है तो विदेशियों को भी है। जो विदेशियों को नहीं है वो ये वाले अधिकार हैं जो केवल भारत के मूल लोगों को ही ये मिले हुए हैं। चलिए इसमें देखते हैं अनुच्छेद 19 के अंतर्गत छह स्वतंत्रताएँ कौन-कौन सी है। अब जो आर्टिकल 19 है उसके तहत छह तरह की स्वतंत्रताएँ हैं। देखते हैं वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद 19 वन ए। कोई आर्टिकल कोई लिख सकता है जिसमें किसी के खिलाफ यानी सरकार के खिलाफ खास करके लिखी जा सकती है। इसमें प्रतिबंध यही है कि उसमें कोई निजी टीका टिप्पणी ना हो, ये थोड़ा सा प्रतिबंध वाला मामला होता है। कोई वृत्ति, आजीविका, व्यवसाय या व्यापार करने का अधिकार अनुच्छेद 19 वन जी के तहत है, यानी कोई सा भी धंधा पानी कोई शुरू कर सकता है। ये नहीं कि आपने डिग्री तो इंजीनियरिंग की ले ली लेकिन स्कूल में पढ़ाने लग गए। चलिए ये तो मैंने जोक किया है। तो कहने का मतलब ये है कि कोई भी व्यक्ति है वो कोई भी व्यवसाय को या आजीविका के लिए कोई भी काम जो है वो अपना सकता है। शांतिपूर्ण हथियार रहित सम्मेलन का अधिकार अनुच्छेद 19 वन बी के तहत है, यानी शांतिपूर्ण तरीके से बिना हथियार के कोई भी चाहे तो अपना जो है सम्मेलन का अधिकार मिला हुआ है। आगे देखते हैं, संगम या संघ या सहकारी समिति बनाने का अधिकार है अनुच्छेद 19 वन सी के तहत में। संगम या संघ या सहकारी समिति बनाया जा सकता है 19 वन सी के तहत। भारत के राज्य क्षेत्र में अबाध संचरण का अधिकार है आर्टिकल 19 वन डी के तहत। यानी जहाँ मन पूरे भारत में किसी को जब करे तब दिल्ली जाइए, पंजाब जाइए, हरियाणा जाइए, और लोग जाते भी हैं। बिहार से बहुत बड़ी मात्रा में लोग अपनी आजीविका कमाने के लिए या बिजनेस करने के लिए बाहर जाते हैं। तो ये सब अधिकार कैसे मिले हुए हैं उनको? तो नाइनटीन वन डी के तहत। भारत के किसी भाग में निवास करने व बसने का अधिकार है ना अनुच्छेद नाइनटीन वन ई के तहत। जैसे कि मैं मैं चाहूँ तो जयपुर में फ़्लैट ले लूँ, वहाँ पे रहूँ, बस जाऊँ, तो मुझे ये भारत सरकार की तरफ से इस बात की स्वतंत्रता मिली हुई है। और किसके तहत मिली हुई है? अनुच्छेद 19 के तहत। तो 19 के अंतर्गत छः तरह की स्वतंत्रताएं हैं। कभी मेंस आंसर राइटिंग में जो है ना आर्टिकल 19 से संबंधित ही क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, इसलिए ये जितनी तरह की स्वतंत्रताएं हैं ना इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि पूरा अड़तीस नंबर का क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से ही पूरा होने का चांस है। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है? तो अनुच्छेद ट्वेंटी सी में है। अगर किसी ने कोई क्राइम किया है तो उसको ज़बरदस्ती पीट पीट के ये नहीं पुलिस कबूल करवा सकती है कि हाँ ये जुल्म मैंने ही किया है और कोर्ट में जाके वो उस जुल्म को कबूल कर ले, ऐसा नहीं है। ये पुलिस को सिद्ध करना पड़ेगा कि क्या सचमुच उसने क्राइम किया है, तो उसको उसी के खिलाफ गवाह के तौर पे नहीं प्रस्तुत किया जा सकता है। अगर ये अनुच्छेद नहीं होता तो पता नहीं कितने निर्देश लोगों, निर्दोष लोगों को पीट पीट के उनको अपराधी बना दिया जाता। और देखते हैं संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्धि के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड एवं स्व अभिशासन से संरक्षण प्रदान करता है? तो ये भी अनुच्छेद ट्वेंटी है, यानी कि किसी क्राइम के लिए किसी दोषी को दो तीन बार जो है सज़ा नहीं हो सकती है। और भी चीज़ें हैं, दोहरा दंड है और स्व स्व अभिशासन से भी संरक्षण देता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 21 है, दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कोई कहीं जाना चाह रहा है तो उसको रोका नहीं जा सकता है, विदेश यात्रा का अधिकार है उसको, बशर्ते कि उसको कोई कानूनी प्रतिबंध उस पर ना लगाया गया हो। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 जो है विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण देता है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रावधान से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद 24 बच्चों के शोषण के विरुद्ध प्रावधान है अनुच्छेद 24 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द में बौद्ध, जैन एवं सिख धर्म सम्मिलित हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द में बौद्ध, जैन और सिख भी सम्मिलित हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीस वन अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि के शिक्षण संस्थानों को स्थापित एवं संचालित करने का अधिकार देता है और संरक्षण भी देता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 31 अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि के शिक्षण संस्थानों को स्थापित एवं संचालित करने का अधिकार और संरक्षण देता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत कौन से अधिकार परिवर्तित किए जा सकते हैं? तो देखिए, मौलिक अधिकार जो है ना वो परिवर्तित किए जा सकते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत मौलिक अधिकार जो है वो परिवर्तित किए जा सकते हैं। मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो यह न्यायपालिका यानी जुडिशियरी। मौलिक अधिकारों का संरक्षक है जुडिशियरी यानी न्यायपालिका। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान की हृदय एवं आत्मा कहा है? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट्स टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, अनुच्छेद 32। अभी हमने कि क्या देखा था? हमने देखा था कि प्रियम्बल को जो है ना हमने कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा कहा था, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अकॉर्डिंग मौलिक अधिकारों में से संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा गया है संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, यानी राइट्स टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज अनुच्छेद 32। ये विदेशियों को भी प्राप्त है, ये सभी को प्राप्त है, भारतीयों को तो है ही, भारतीयों के अलावा ये विदेशियों को भी प्राप्त है। अनुच्छेद 26 के अंतर्गत सभी धर्मावलंबियों को धार्मिक संस्था की स्थापना व धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार प्राप्त है। देखिए, यहाँ तक तो मामला ठीक है। अनुच्छेद 26 के अंतर्गत जो है सभी धर्मावलंबियों को धार्मिक संस्था की स्थापना व धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार प्राप्त है, लेकिन सबरीमाला जो केस है ना उसमें यही पेज फंस गया, क्योंकि कोर्ट ने इसमें हस्तक्षेप किया और बोला कि नहीं, महिलाओं को भी अधिकार है मंदिर में जाने का, ये नहीं कि कोई भी धार्मिक संस्था अपने नियम कानून बना के किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव करे। आप थोड़ा-थोड़ा समझे होंगे, बाकी ये टॉपिक जो है थोड़ा डीप में है, अगर उसको बताऊंगा तो थोड़ा समय का ज़्यादा हानि हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। व्यक्तिगत स्वतंत्रता यानी पर्सनल फ्रीडम के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जा सकती है? तो यह बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी हैबियस कॉर्पस। ये नहीं किसी को कभी भी गिरफ्तार करके कहीं भी रख दिया, ऐसा नहीं होगा। अगर किसी आदमी को अगर बंदी बनाया जाता है तो उसको 24 घंटे के अंदर में किसी मजिस्ट्रेट के सामने में प्रस्तुत करना है और उसकी इन्फॉर्मेशन जो है उसके घर वालों को रहेगी। तो ये जो है ना व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए जो है ये दायर है बंदी प्रत्यक्षीकरण, ये याचिका है हैबियस कॉर्पस। संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार किस वाद में निर्णय के आधार पर प्राप्त हुआ था? तो केशवानंद भारती बनाम केरल वाद 1973 में। संसदों को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार जो प्राप्त हुआ वो केशवानंद भारती बनाम केरल वाद में 1973 में। लेकिन इसमें भी क्या है ना कि जो मूल ढांचा है उसके साथ छेड़छाड़ संभव नहीं है।
संपत्ति के मौलिक अधिकारों को किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकारों को श्रेणी से हटा दी कर केवल वैधानिक अधिकार बना दिया गया? तो चौवालीसवां संशोधन जो हुआ था 1978 में मोरारजी देसाई सरकार ने किया था। खास करके 1942 में जो बयालीसवां देखिए, जो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन था जो इंदिरा गांधी ने किया था, उसमें बहुत सारे बदलाव लाके चौवालीसवां संविधान संशोधन किया गया था। तो उसमें यह था कि संपत्ति का जो अधिकार, जो मौलिक अधिकार था, उसको हटा दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन से। वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार यानी राइट्स टू प्रॉपर्टी किस प्रकार का अधिकार है? तो अब केवल वैधानिक अधिकार है, कानूनी अधिकार है संपत्ति का अधिकार। सूचना का अधिकार यानी राइट्स टू इंफॉर्मेशन एक विधिक अधिकार है जो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रदान किया जाता है। सूचना का अधिकार राइट्स टू इंफॉर्मेशन जो है एक विधिक अधिकार है जो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रदान किया जाता है। देखिए, ये बहुत शानदार अधिकार है, ठीक है ना। जितने लोग आप देख रहे हैं इस वीडियो को, ये जान ले कि कैसे सूचना का अधिकार जो है ऑनलाइन और ऑफलाइन अप्लाई किया जाता है, क्योंकि ये जो है ना आपको जीवन में बहुत काम आने वाला है, बहुत ज़्यादा काम आएगा आपको सूचना का अधिकार वाला इशू। मैंने भी सूचना का अधिकार जो है ना उसको लेना बहुत बाद में शुरू किया, लेकिन मुझे लगता है कि अगर पहले मुझे ये सब चीज़ आता तो बहुत अच्छा रहता। तो मैं आप लोगों को सबको एक सेपरेट वीडियो में इसको बताऊंगा, इसी चैनल पे बताऊंगा। आर्थिक रूप से पिछड़े यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन EWS को आरक्षण प्रदान करने के लिए संविधान में कौन से अनुच्छेद किए गए हैं? तो अनुच्छेद पंद्रह छः तथा सोलह छः, अनुच्छेद फिफ्टीन सिक्स तथा अनुच्छेद सिक्सटीन सिक्स जो है ये किए गए हैं। आर्थिक रूप से पिछड़े इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को आरक्षण प्रदान करने के लिए संविधान में कौन सा अनुच्छेद किया गया है, किए गए हैं? अनुच्छेद फिफ्टीन सिक्स तथा अनुच्छेद सिक्सटीन सिक्स। छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को प्रदत्त शिक्षा का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो मूल अधिकार है अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत। छः से चौदह वर्ष के आयु के बच्चों को प्रदत्त शिक्षा का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो मूल अधिकार है अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त संवैधानिक उपचारों का अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है। कौन सा मूल अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल यानी नेशनल इमरजेंसी अनुच्छेद तीन सौ बावन में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? तो यह व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार, व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार जो है वो राष्ट्रीय आपातकाल में भी खत्म नहीं किया जा सकता है। ये नेशनल इमरजेंसी तीन सौ बावन के तहत अगर कोई आपातकाल लगता है तभी व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार नहीं खत्म किया जा सकता है।
बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम बॉन्डेड लेबर एबॉलिशन एक्ट संसद द्वारा किस वर्ष पारित किया गया? तो ये पारित किया वर्ष 1976 में। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम बॉन्डेड लेबर एबॉलिशन एक्ट संसद द्वारा वर्ष 1976 में जो है वो पारित किया गया। अब देखिए कुछ मूल अधिकारों को ऐसे ही देख लीजिए। मूल अधिकार और अनुच्छेद, समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18 तक है, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 तक का है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है अनुच्छेद 23 से 24, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार है अनुच्छेद 29 से 30, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32। इसको देख लीजिए, मेंस आंसर राइटिंग में भी ये पॉइंट्स जो है ना आपके बहुत काम आएंगे, खास करके जीएस पेपर टू का, जीएस पेपर टू में जो सेक्शन Polity का है उसमें इस चैप्टर से काफ़ी कुछ आने के चांसेस हमेशा बने रहते हैं। तो अभी इसको तैयार कर लीजिए, अभी इसको जैसे हो वैसे उस तरह से याद कर लीजिए, और ताकि बाद में जब आंसर राइटिंग होना तो ये थोड़ी सी ईजी हो जाएगी। आंसर राइटिंग के लिए मैंने ज्वाइन बटन एक्टिव किया है ताकि जो लोग सीमित मात्रा में ही आंसर राइटिंग करना चाहते हैं, देखिए एक साथ 2000 3000 लोगों का तो संभव नहीं है, लेकिन उसमें जितने लोग आते हैं बहुत ज़्यादा ही नॉमिनल फ़ीस है, और वो नॉमिनल फ़ीस भी अगर कोई नहीं देना चाहे तो उसके लिए कोई बाध्यता नहीं है, वो बहुत आराम से मेरे व्हाट्सएप पे वो कर सकता है। नहीं तो जी एस वन और टू के लिए हमने मात्र वन नाइन्टी नाइन की के करीब का फ़ीस रखा है, और जो पी एस आई आर है, पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस है, उसके मेंटरशिप के लिए जो है वन फिफ्टी नाइन की हमने फ़ीस रखी है। हमने और भी टीचर से बात की है जो कम पैसे में नो प्रॉफिट नो लॉस है, यानी कि मेरे चैनल पे वो पढ़ाएंगे और उनको मैं टोटल जो भी रेवेन्यू जनरेट होगा वो मैं दे दूंगा। तो उनसे बात की है ताकि समाजशास्त्र के लिए भी मैं आगे लेक्चर लेकर के आ सकूं। तो देखिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।